नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. वृश्चिक राशि, आज का दिन आपके लिए ठीक है, कुछ मामलों में थोड़ा सा भारी रहेगा। आज बेवजह की थोड़ी चिंता हो सकती है। मध्यम दिन है, नौकरी करते हैं तो कार्य क्षेत्र में काम का थोड़ा सा अत्यधिक प्रभाव रह सकता है, थोड़ी थकान हो सकती है। जो व्यापारी भाई हैं लाभ के योग बनेंगे और इस समय जीवन साथी से किसी भी कीमत पर विवाद ना करें, वरना छोटा सा बात भी बड़ा इशू हो सक, ले सकता है। ऑफिस में पूरा दिन आप व्यस्त रहेंगे, देर शाम थोड़ी थकान हो सकती है। घर पर कोई रिश्तेदार आ सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से जुड़े जो लोग कार्य करते हैं उनको फायदा होगा। तो सप्तम गुरु आपके व्यवसाय दाम्पत्य जीवन के लिए बढ़िया है। और दूसरा, आर्थिक स्थिति ठीक है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा रिश्तों का ध्यान रखिएगा। सुख तो है पर अपने पेट का भी ख्याल रखें। हालांकि लव लाइफ ठीक है और थोड़ा सा मंगल यहाँ पर आपको लीवर प्रॉब्लम या पेट की समस्या, गैस की समस्या जैसी चीज़ें देगा, पहले से सतर्क रहें। लव के साथ अच्छे वक्त बिताएंगे, लेकिन दूसरी तरफ देखिए देर शाम से चीज़ें थोड़ा बेहतर होगा। अनावश्यक विवाद किसी भी कीमत पर किसी से भी ना करें और शाम तक धन आएगा। वैसे तो रुका हुआ फंसा हुआ धन आएगा, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और निर्धन को अगर कुछ दान कर दे धन वगैरह का या सफ़ेद मिठाई का तो उत्तम है। किसी भी शत्रु विरोधी की बातों से बचिएगा। हालांकि घर परिवार में कोई बढ़िया समाचार मिलेगा, मन आपका खुश है। कोई पुराना लेन देन लंबे समय से अटका हुआ था वो भी पूरा होगा। और इस समय धन को किसी दूसरे की बातों में आकर निवेश करने से बचिएगा। हालांकि पुरानी गलती से सबक लीजिए। जो विद्यार्थी हैं बौद्धिक मानसिक बोझ से भी आज छुटकारा आपको प्राप्त हो सकता है। तो वृश्चिक वालों, आपके लिए खासकर जो लोग जॉब करते हैं, प्रमोशन, सैलरी इंक्रीमेंट को लेकर बॉस के साथ कुछ वार्तालाप होगा, इसका लाभ भी मिलेगा और माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। आज कार्य से आपके बॉस भी प्रसन्न है, बस मन लगाकर कार्य करें। लेकिन हो सकता है ग्रहों की चाल के कारण मन की कुछ समस्याएं हैं या मन परेशान रह सकता है, मानसिक शांति की थोड़ी कमी दिखेगी। तो इसमें दिन की शुरुआत योगा, एक्सरसाइज और सकारात्मक मानसिकता से करें तो ज़्यादा अच्छा है। दूसरी तरफ आप अपनी छाप छोड़ने में सफल रहेंगे। निजी व्यावसायिक मामलों में खुद को काफ़ी ऊर्जावान महसूस करेंगे और असंभव से दिखने वाले कार्य और चुनौतियों से रूबरू होंगे, लेकिन समाधान भी समय रहते निकाल लेंगे। लेकिन ऐसे लोगों से बचकर रहें जो दिखावा पसंद करते हैं, बेवजह खर्च करने से बचें, नहीं तो आपका मासिक जो बजट है ना वो गड़बड़ हो जाएगा। तो पहले से सतर्क रहिएगा। अधिकांश सुख तो मिलेगा, लेकिन परिश्रम है, परिश्रम से सफलता है। अपनी भावना, अपनी वाणी पर जित-, वाणी पर जितना कंट्रोल रखेंगे उतना अच्छा है। कटु वचन ना करें, सोच समझ कर निर्णय लें। शुभ रंग है नारंगी, भाग्य साथ निभाएगा आज पैंसठ प्रतिशत और भाग्यांक चार है। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई पे फोकस आपका रहेगा। गायत्री मंत्र जरूर पढ़िएगा, अपनों के साथ बढ़िया वक्त बीतेगा और लव लाइफ में व्यक्तिगत और गोपनीय बातें साझा ना करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।
लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।